मेरे प्यारे दोस्तों, हम वीडियो को शुरू कर देते हैं और कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पे जो देख रहे हैं, the first public railway was opened on for the traffic in the world, मतलब कि वर्ल्ड में पहली रेलवे कब चली थी? तो इसका आंसर आएगा 27 सितंबर 1825। इसका आंसर कितना है? 27 सितंबर 1825। ठीक है, ये आप साथ के साथ आप इसको नोट डाउन करते रहिएगा। ठीक है, second question, the first train of the world कहाँ से कहाँ चली थी? जो वर्ल्ड यूके में चली थी। यूके आप समझते हो, उत्तराखंड नहीं है, यूके मतलब यूनाइटेड किंगडम। तो पहली जो ट्रेन चली थी वो स्टॉकलैंड और डार्लिंगटन के बीच में चली थी। अब थर्ड क्वेश्चन पूछता है इंडिया में ये कब स्टार्ट हुई? तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर आएगा 16 अप्रैल 1953 में इंडिया में स्टार्ट हुई थी चलनी। ठीक है, और फर्स्ट ट्रेन कहाँ से कौन कौन से स्टेशन के बीच में चली थी, फोर्थ क्वेश्चन है। तो इंडिया में जो फर्स्ट ट्रेन चली थी वो मुंबई से थाने के बीच में चली थी। मैं एक सेकंड के लिए इसको पॉज करता हूँ। बारिश आ गई थी दोस्तों। ठीक है, हम कहाँ तक पढ़ दिए थे? क्वेश्चन नंबर 4 तक पढ़ दिए थे, मुंबई से थाने के बीच में चली थी। उसके बाद में जो बता रहा है क्वेश्चन नंबर 5 कह रहा है जो 21 माइल्स के लिए जो चली थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है। कितने माइल्स के लिए चली थी? एक माइल में कितना किलोमीटर होता है? 1.67 किलोमीटर। ठीक है, ये आपको जानना है, आपको माइल्स में भी आंसर पता होना चाहिए, किलोमीटर में। जो फर्स्ट माइल के लिए चली तो कितने टाइम के लिए चली थी? वो चली थी 1.25 आवर्स के लिए चली थी। ठीक है, और आपको विकीपीडिया से पढ़ के ये बताना है कि जब वो अपनी जो फर्स्ट ट्रेन चली थी उसमें 3 इंजन थे, तो तीनों इंजन के नाम थे, तो आप मेरे को कमेंट करके बताइएगा वो 3 इंजन के क्या क्या नाम थे। ठीक है, उसके बाद में क्वेश्चन 6 पढ़ते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या कहते हैं, इंडियन रेलवेज है कितना किलोमीटर का ट्रैक है? इंडियन रेलवे के पास में कितना ट्रैक है? आप इसको कह सकते हैं अराउंड 63.221 किलोमीटर का ट्रैक है। ठीक है, 63,221 किलोमीटर का ट्रैक है। कितनी ट्रेनें पर डे चलती हैं? अप्रोक्स 13,000 ट्रेनें पर डे चलती हैं यहाँ पे। ये बिफोर कोविड की सब डेटा है, क्योंकि अभी तो कोविड में तो सब रूल्स चेंज हो गए हैं, तो बट स्टिल एक आप एक जनरल आइडिया ले लीजिए। इंडियन रेलवेज है अबाउट कितना स्टेशंस, इंडियन रेलवे में कितना स्टेशंस हैं? स्टेशंस मैं बताऊं 7031 जो है डेटा अभी यहाँ पे प्रोवाइडेड है मेरे पास में, तो इतने स्टेशंस हैं। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ पूछ रहा है कितने हैं, तो हमारे पास ऑन अप्रोक्स 15 लाख एम्प्लॉयज़ हैं हमारे पास। ठीक है, इंडियन रेलवे के पास 15 लाख, वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है ये जिसके पास 15 लाख एम्प्लॉयज़ हैं। और क्वेश्चन नंबर 10 क्या कहता है, तो responsibility of administration and management of Indian railway, वो रेलवे बोर्ड के अंडर में आता है। सारा जो इंडियन रेलवे का जो काम होता है, वर्किंग होता है, वो रेलवे बोर्ड के अंडर में आता है। क्वेश्चन नंबर 11 पढ़ते हैं, who is the overall in charge of the Indian railway? Overall in charge कौन है? Railway minister. आप मेरे को कमेंट में बताइए रेलवे मिनिस्टर हमारे इस वक्त कौन है। ठीक है, who is the administration charge in the railway board? Railway board में एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज किसका है? ये है CRB, chairman of railway board. आपको फिर से मेरे को कमेंट में बताना है, अभी दिसंबर में नए चेयरमैन को नियुक्त किया गया है, तो आपको मेरे को बताना है इस वक्त हाल फिलहाल चेयरमैन जो है एडमिनिस्ट्रेटिव इंचार्ज इनके पास है CRB chairman, उनका नाम बताइए। How many there are members, कितने होते हैं? 5 मेंबर होते हैं, ये मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, रेलवे पर्सन्स Who works as a ex officio secretaries, उनको मेंबर्स कहा जाता है। नंबर ऑफ जोन्स बताना, ये Most Important question है। कितने नंबर ऑफ जोन है हमारे पास? हमारे पास 18 है, पहले 17 होते थे, एक विजयवाड़ा वाला बना है, सॉरी विशाखापट्टनम वाला बना है, तो वो 18 हो गए हैं, ठीक है। आपको याद रखना है कुछ दिन। हमारे पास जोन है 18 जोन है और 73 जो है हमारे पास डिविजन्स हैं, ओके। और आप मेरे को ये बताना आपका घर कौन से डिवीजन में आता है, ये मेरे को कमेंट्स में बताइए। क्वेश्चन नंबर 16 पढ़ते हैं, ये तो आपको बताता हूँ। Railway board works as a, question number 16 बताइए, रेलवे बोर्ड जो होता है किसके अंडर में काम करता है? ऑब्वियसली रेलवे मिनिस्ट्री के अंडर काम करता है। ECR का जो 18 जोन है, मैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में 18 के 18 जोन आपको बताऊंगा कौन सा जोन कहाँ पे है और उन सब के हेडक्वार्टर हमको याद करने हैं, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है ECR का हेडक्वार्टर कहाँ है? हाजीपुर में। किसी का घर है क्या हाजीपुर में? इंडियन रेलवे के पास में कितनी प्रोडक्शन, ये टॉपिक मैं ऑलरेडी कवर करवा चुका हूँ प्रोडक्शन यूनिट वाला। तो हमारे पास 7 प्रोडक्शन यूनिट है। आप ये बताना ICF का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ICF का हेडक्वार्टर पेरम्बूर में, चेन्नई। ICF वही जगह है जहाँ से हमको ट्रेन 18 मिली है, ठीक है। और हमने केवड़िया के लिए जनशताब्दी एक्सप्रेस चलाई थी 180 किलोमीटर की स्पीड से, ओके। ये सब है। डिविजन्स कितने? पहले 72 होते थे, अब 73 डिविजन्स हो गए हैं, ठीक है। और ये बताना चितरंजन लोकोमोटिव क्या करता है, कौन से डिविजन्स बनाता है? ये इलेक्ट्रिक के लिए आएगा, करेक्ट। फर्स्ट पब्लिक रेलवे कब ओपन की गई थी? ये मैं ऊपर आपको करवा चुका हूँ, आपको बताना है मेरे को ये कब की गई थी, ठीक है, 1825 में। इंडियन रेलवे के पास कितना है? इतना है, ठीक है। यहाँ पे कोमा आएगा, ये डॉट लगा रखा है। एम्प्लॉयज़ कितने बताए मैंने बताया ना, तकरीबन 15 लाख आप बोल सकते हो। Church gate the headquarter of, Church gate किसका हेडक्वार्टर है? ये वेस्टर्न रेलवे का हेडक्वार्टर है। मैं आपको 18 के 18 जोन जो है, northern zone, southern zone, western zone, central zone, Kolkata zone, सब मैं आपको अच्छे से बताऊंगा, उनके हेडक्वार्टर बताऊंगा आपको, ठीक है। तो ये हमने 25 क्वेश्चंस हमने कवर कर लिए हैं। I hope आप सबको ये क्लियर हो गए होंगे। और ये जो आपका जो ऑपरेशन वाला एग्जाम है उसमें इन्हीं ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे आपके एग्जाम में। तो ठीक है दोस्तों, मैं अगली वीडियो आपकी हेडक्वार्टर से रिलेटेड लेके आऊँगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको ऐसे ही ऑसम कंटेंट चाहिए, मैं आपको रेगुलर अपडेट देता रहूँगा। Thank you.